आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, so the problem is that Ram, Rahul and Rohit share a bag of marble. A bag contain 272 marbles. Okay, how many marbles were left over after the friend share them equally? Okay, so जो marbles थी वो सभी फ्रेंड्स ने थ्री थ्री फ्रेंड्स है हमारे पास, एक जो है Ram है, ओके, सेकंड है Rahul है एंड थर्ड है जो Rohit है। 272 marbles इन तीनों ने जो है equally जो है शेयर की है। ओके, उसके बाद जितनी marbles बच गई वो हमें बतानी है कि कितनी होगी। ओके, सो that clearly मैं यहाँ पे क्या करूँ सोल्व करने के लिए, दैट 272 marbles है मेरे पास, तो इसे मैं जो है थ्री से डिवाइड कर लेती हूँ पहले। ओके, सो जितने जितने सबके हिस्से आई होंगी Ram, Rohit और Rahul के भी हिस्से जितनी आई होंगी वो हमें पता चल जाएगा। पहले हम लोग जो है थ्री की टेबल लिख लेते हैं, थ्री सिक्स नाइन, थ्री फोर जा मेरे पास हो जाएगा दैट ट्वेल्व, फाइव जा हो जाएगा दैट फिफ्टीन, सिक्स जा हो जाएगा दैट एटीन, सेवन जा हो जाएगा दैट ट्वेंटी वन, एट जा हो जाएगा दैट ट्वेंटी फोर, नाइन जा हो जाएगा ट्वेंटी सेवन एंड टेन जा हो जाएगा दैट थर्टी। ओके, तो सबसे पहले अगर मैं देखूं तो जो फर्स्ट नंबर है वो मेरा है टू और नाइन जो है थ्री है, तो दैट छोटा है इसलिए मुझे दो नंबर कंसीडर करने होंगे। तो दैट क्लियरली ट्वेंटी सेवन जो है नाइन जा पे, तो यहाँ पे मेरे पास हुआ नाइन एंड यहाँ पे मेरे पास हुआ ट्वेंटी सेवन। ओके, अब इसे सब्ट्रैक्ट कर लेते तो दैट जीरो बचा, नेक्स्ट नंबर में उतारूँ तो दैट ये हुआ टू। अब टू ये डिविजिबल नहीं है, इट मीन्स जो ट्वेंटी नाइन जो marbles हैं वो तीनों को मिल चुकी हैं। नाइन marbles मिली मेरे को, नाइन marbles जो है मिली Ram को, नाइन marbles ही मिल गई Rahul को एंड नाइन marbles ये Rohit, Rohit को मिल गई। ओके, और टू marbles ऐसी हैं जो बच चुकी हैं। ओके, जो रिमाइंडर जो है वो बच चुका है। क्लियरली यहाँ से लेफ्ट जो marbles हैं, लेफ्ट जो marbles है वो कितनी है मेरे पास, टू है। ओके, सो क्लियरली ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।